कैसे हैं आप सब लोग? अस्सलाम वालेकुम। I hope कि आप सब ठीक होंगे। गाइस, मैं आज आपको बहुत ज़बरदस्त सी Winter Skin Care में बताऊंगी क्रीम जो रंग भी गोरा करेगी और ग्लो भी करेगी फेस को, और बहुत ही अच्छी जिसके रिज़ल्ट हैं। I hope कि आपको पसंद आएगी। तो इससे पहले कि हम वीडियो में आगे चलें, प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, इसे लाइक करें, शेयर करें ताकि अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो गाइस, हमें ज़बरदस्त सी winter cream, winter glowing and whitening cream बनाने के लिए होममेड हम एक बॉल लेंगे, ठीक है, और उसमें गाइस हम डालेंगे एलोवेरा जेल को, ठीक है, एक चम्मच एलोवेरा जो है ना स्किन को सूथिंग करती है और नरम और मुलायम बनाती है और धूप के असरात जो होते हैं ना उन्हें भी हटाती है, दाग धब्बे भी साफ़ करती है। तो हम इसमें एक चम्मच ले लेंगे तकरीबन एलोवेरा जेल को, ठीक है। ये देखिए गाइस, हम एक चम्मच जितनी एलोवेरा ले लिए, ठीक है। अब हम इसमें डालेंगे गाइस वैसलीन को। वैसलीन बहुत ही अच्छी होती है, नरम और मुलायम बनाती है, स्किन को मॉइस्चराइज़ करती है। तो हम इसमें एक चम्मच, मैं आपको डेमो दे रही हूँ इसलिए मैं आपको ये क्वांटिटी बता रही हूँ, आप डबल भी कर सकते हैं और उससे डबल भी कर सकते हैं, ठीक है। तो हम वैसलीन का इसमें हाफ़ ले लेंगे। ये पूरी बॉडी के लिए गाइस, आप इस इसको पूरी बॉडी के लिए बना सकते हैं, ठीक है। तो हम इसमें तकरीबन हाफ़ स्पून जितना हमने एलोवेरा लिया है उसके हाफ़ स्पून हमने वैसलीन का मिलाना है इसमें अच्छी तरीके से, ठीक है। हमने इन दोनों चीज़ों को यकजा करना है और बिल्कुल अच्छे तरीके से मिलाना है ताकि ये बिल्कुल मिक्सअप हो जाए और बहुत अच्छी क्रीम शेप में आ जाए। और हमने इसमें जो भी ऐड करना है उसको बहुत अच्छे तरीके से अज्जा को मिक्स करना है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। अब गाइस हम इसमें विटामिन ई का डालेंगे, ठीक है। एवियन लिया है मैंने, आपको ऐसा भी ले सकते हैं, ठीक है। जितनी क्वांटिटी हम बना रहे हैं उसके हिसाब से हम एक एवियन का इसमें कैप्सूल ऐड करेंगे, विटामिन ई को ऐड करेंगे क्योंकि ये मॉइस्चराइज़ करती है, धूप के असरात को ख़त्म करता है और बहुत ही अच्छा होता है स्किन के लिए, glowing करता है स्किन को और वाइट भी करता है। तो हम इससे इसको ये देखें एक अदद इसमें ये डाल लेंगे, ठीक है। इस तरह से एक डाल लेंगे क्योंकि ये स्किन को ग्लो करता है और एंटीऑक्सीडेंट है विटामिन ई, तो ये बहुत ही अच्छा स्किन पे मॉइस्चराइज़ करता है, धूप के असरात को ख़त्म करता है, फ़ाइन लाइंस और एजिंग की असरात को ख़त्म करता है और बहुत ज़्यादा अच्छा ग्लो करता है। इसको भी डाल के हम खूब अच्छी तरह से मिला लेंगे गाइस कि ये बहुत ही अच्छी हमारी एक क्रीम सी बन जाए। ठीक है गाइस, तो ये बहुत ही अच्छे अज्जा हैं, आप इसे पूरी बॉडी के लिए बना सकते हैं गाइस, चेहरे पे लगा सकते हैं, पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे कोकोनट कोकोनट ऑयल को। ठीक है, कोकोनट ऑयल के हम इसमें हाफ स्पून लेंगे, क्योंकि कोकोनट जो होता है ना बहुत ही अच्छा होता है स्किन के लिए और पूरी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा होता है, फेस के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। तो ये स्किन पे मॉइस्चराइज़ करता है स्किन को और स्किन को जो बढ़ती उम्र के असरात होते हैं उन्हें ख़त्म करता है। इस तरह से ये देखें गाइस, ये बहुत ही अच्छी एक क्रीम बन गई है हमारी। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अपना विटामिन सी को, जो कि बहुत ही अच्छा होता है और धूप के असरात वगैरह को ख़त्म करता है, एजिंग के असरात को ख़त्म करता है, फाइन लाइंस को ख़त्म करता है। और ये हम लेंगे अपना लीमू का कुदरती ऑयल, नेचुरल लेमन ऑयल। ठीक है, हम इसमें इसकी हाफ स्पून मिलाएंगे ताकि बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है गाइस, बहुत ही अच्छा ऑयल है जो ग्लो करता है और दाग धब्बे साफ़ करेगा, वाइट करेगा फेस को। ये देखें गाइस, ये मैंने इसमें हाफ मिलाना है। ठीक है, अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा बनाएंगे तो ज़्यादा भी ऐड करेंगे। ये गाइस हमने लेमन ऑयल इसमें ऐड कर दिया और उसको अच्छी तरीके से मिला लिया। ये हमारी क्रीम तैयार है। ठीक है, अब आप इसको आ, लगा सकते हैं। ये देखें किस तरह किस तरह ही ग्लो करेगी, ब्राइट करेगी और स्किन को पे बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस लाएगी, दाग धब्बे भी साफ़ करेगी। तो ये बहुत ही अच्छी हमारी winter cream रेडी है जो स्किन के स्किन को ब्राइट करेगी, वाइट करेगी और Glowing करेगी। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope कि आपको ये पसंद आएगी। तो इसे किसी भी टाइम आप लगा सकते हैं, नहाने के बाद भी लगा सकते हैं और फेस वॉश करने के बाद भी लगा सकते हैं, पूरी बॉडी पे लगा सकते हैं बनाकर। तो ये बहुत ही अच्छी क्रीम है। I hope कि आपको पसंद आएगी winter winter skin whitening and glowing cream. और अगर पसंद आए तो वीडियो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.